उमरिया जुलिके नोरोजाबाद बाजार में लाली अवदिया की दुकान में बूर का काम चल रहा था तभी निगरानी बदमाश शीतल कॉल वहां पहुंचा और गुंडा टेक्स मांगने लगा। तभी व्यापारी संके द्वारा ततकाल इस मामले की सूचना पोलिस को दी गए, सूचना मिलने को परांद मौके पर पहुंची पोलिस और निगरानी बदमाश शीतल कॉल को की तलाश की गए। जल से जल हिरासत में लेनी की बात कही गए। शीतल कॉल का आतंक दिन प्रति दिन अनेकों प्रकार की घटनाओं को अंजाम देता है। नहीं शीतल कॉल को दोने में पुलिस के साथ व्यापारी संग भी जुठ गया। देखा यह पुलिस प्रशासन के बार निगरानी बदमाश सीतल कॉल को कितने घंटों में गिराफतार किया जाता है। वह दो है जोता है। उसके बाद मैं और मेरे को बोलता है तीरा चेला कहा है। मैं बोल्लेस कोई चेला नहीं है। वेह जाने लगा तो मेरे को सब्बल को भाट दोडादिया। पिर मेरे को दोडाया है बहुत दूर तक दोडाया बजात मनम दुर का सेट के दुगान तक दोडाया उसके बाद फिर उसके पीछे लड़के दोड़े हैं तो भग गया है वो त्या नम है उसका सीतल कोल गदा दफाई इतने केस कर रहा है लेकिन उसके ऊपर कुछ कारवाही नहीं हो पार देंगे को जे थाने अंदर अपका मामला नरोजावाद कि उसके क्या पूरा बाबनास है यह शीतल कोल यहां का एक बदमाश है जो निगरानी बदमाश की सूची में है हमारे यहां और इसने अभी साथ तारीकी रात कुछ इसा बताया है कि एक व्यापारी के पर इसने अपद मचाया है और जैसे कल शिकायत मिली हमको दकाल हमने अपरात बंजीवत किया है उसमें और कल से ही कई ठिकानों के छापे में मारे इसको दूनने का प्रयास किया जा रहा है अलाकि अभी तक वो नहीं मिला है लेकिन मैं सब मैं आश्वाशन अस्वस्त करता ह जाओं कि अधिक सदिक दो दिन के अंदर हम इसको कहीँ से ग्रफतार कर लेंगे और इसको पहले एनसे की भी कारवाई इसके पर दुख्य गई थी जो की भी हाई कोड में है और आज के आज या या एक-दो दिन के अंदर ही इसका जलाबदर भी दुबारा बनवाकर हम फिस कि नरोजवा सेनल मिश्रा की रेपोर्ट